हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल में जिसका नाम है cricketexpert। तो अभी हम बात करने वाले एमिरेट्स D10 tournament में होने वाले आज के तीसरे मैच की। यहाँ पर मैं आपको बता दूँ शारजहां और पैसिफिक वेंचर्स के बीच में मैच होने वाला है। यहाँ पर दोनों टीम्स बहुत मतलब ठीक ठाक टीम आपको दिखाई देंगी। stats आपको पूरे मतलब नहीं इसलिए नहीं मिल पाएंगे, मैं आपको बता दूं, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया ये अलग अलग क्लब्स के लिए खेल रहे हैं सबके सब प्लेयर्स। मतलब एक प्लेयर आपको दिख जाएगा वो कोई सात आठ टीम्स के लिए खेल रखा है, कहीं कभी इसके साथ, कभी इसके साथ, कभी इसके साथ। और कई कई प्लेयर्स के stats इसलिए भी नहीं है कि भैया पता नहीं वो मतलब या तो नए रिक्रूटमेंट है या नहीं तो वो अंडर नाइनटीन है वो सब खेले हैं, किसी के लिए ऑफिशियल क्लब खेले नहीं है। एक प्लेयर का मुझे स्टैट मिला था जो खेला हुआ भैया डीपीएस के लिए, मतलब स्कूल के लिए, दिल्ली पब्लिक स्कूल जो यूएई शारजाह में है वहाँ के लिए खेला हुआ प्लेयर भी मतलब यहाँ पर आ रहा है। तो मतलब प्लेयर स्टैंडर्ड अगर आप देखोगे यूएई का तो कुछ हैं जो इंटरनेशनल खेले हैं, जैसे आर, हमारे पास बहुत प्लेयर हैं जो इंटरनेशनल खेले हैं यूएई के लिए और वो सारे के सारे भी हैं यहाँ पर। पर थोड़े बहुत मतलब low quality play, low quality तो नहीं कहूँगा मैं, मतलब थोड़े कम एक्सपीरियंस्ड प्लेयर, कम एक्सपीरियंस प्लेयर आपको दिखेंगे यहाँ पर। अगर मैं बात करूँ तो इसकी टीम मैं आपको दे चुका हूँ, अभी अभी जस्ट वीडियो बना के हटाऊँ, अपलोड करिए और यहाँ पर दूसरी वीडियो बना रहा हूँ। अभी तक अगर आपने Telegram Channel ज्वाइन नहीं करा, नीचे लिंक है भैया, Telegram Channel ज्वाइन कर लो क्योंकि फाइनल अपडेट आपको वहीं पर मिलेगा। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो टीम अबू धाबी की अगर हम बात करें, ये जो मैच है ये चौथा मैच जो है ये आपको जो मैं दूंगा बिल्कुल अपडेटेड, मतलब जो पहले मैच में बढ़िया परफॉर्मेंस जिन प्लेयर्स की रही, क्योंकि ये दोनों टीम्स अपना एक एक मैच खेल लेंगी तो उसके बाद ये मैच होने वाला है दोनों टीम्स का, तो बहुत बढ़िया तरीके से टीम बन जाएगी। stats हमारे पास हैं ही हैं दोनों टीम्स के, कोई दिक्कत नहीं होने वाली हमें टीम बनाने में। यहाँ पर एक सरप्राइज़ रहा हमारे लिए जो, अ, अ, जिसने 50 मारी, क्या नाम था उसका, अरविंद करके नाम है, जो विकेट कीपिंग सेक्शन में है शायद आपके लिए, उसने बहुत बढ़िया तरीके से बैटिंग करी है। वह ज़्यादातर किसी ने भी नहीं लिया था वो प्लेयर, ग्रैंड लीग में लिया होगा, कप्तान किसी ने बनाया होगा, तो उसके लिए बहुत बढ़िया रहा। तो यहाँ पर अभी जो हम इस टीम की पूरी की पूरी डिटेल डिस्कस कर लेते हैं। तीसरा मैच है टूर्नामेंट का, खेला जाएगा यहाँ पर शारजाह बुक-, बुकातिर 11 और यहाँ पर फुजीरा पैसिफिक ब्लूज के बीच में। आईसीसी एकेडमिक ग्राउंड बहुत बढ़िया है, बहुत मतलब ऑफिशियल ग्राउंड यार, ऑफिशियल ग्राउंड जैसे होते हैं वैसे ग्राउंड है, आईसीसी एकेडमी का ग्राउंड है तो बहुत बढ़िया ग्राउंड है। मैं आपको पहली चीज़ ये बता दूं। यहाँ पर प्रीव्यू की अगर हम बात करें तो पहला मैच टूर्नामेंट का दोनों टीम्स ये खेलने वाली हैं, मतलब छः टीम्स ले रही हैं पार्ट और स्टार्टिंग के तीन मैचेस में ही आपको दिख जाएंगी छः की छः टीमें अपना पहला मैच खेलते हुए। तो अगले मतलब ये समझ लो चौथे मैच से आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है, टीम बनाने में कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। हाँ, जिन मैच जिन, अ, टीम्स ने एक एक मैच खेला है, उनके लिए थोड़ी सी दिक्कत होने वाली है कल के मैच में, पर वो भी हम बिल्कुल बहुत बढ़िया टीम बनाएंगे, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। वेदर रिपोर्ट की अगर मैं बात करूँ तो कोई भी चांस नहीं है रेन के, बहुत सुहाना मौसम है। और एक चीज़ मैं आपको बता दूँ अबू धाबी में, और यहाँ पर साढ़े नौ बजे इंडियन टाइमिंग के हिसाब से आपको मैच लाइव देखने को मिलेगा। फ़ैन कोड पर पैसे मांगे जा रहे हैं अब इस मैच को लाइव देखने के लिए, तो आप यूट्यूब पे जाओ, सर्च मारो, आपको मिल जाएगा। स्पोर्ट्स ब्लू करके शायद एक साइट है या स्पोर्ट्स आई करके साइट है, वो आपको लाइव दिखा रही है और बिल्कुल फ्री में दिखा रही है यूट्यूब पर। तो फ़ैन कोड पता नहीं क्यों पैसे मांग रहा है, शायद हटा भी दे फ़ैन कोड इसके लिए पैसे, पर पता नहीं अभी तो। अब यहाँ पर अगर हम बात करें वेदर रिपोर्ट की कर चुके हैं, pitch report की अगर हम यहाँ पर बात करें, जो पिछला टी ट्वेंटी पाँच मैचेस यहाँ पर हुए थे उसमें अगर आप देखो, और यहाँ पर भी अभी अगर देखो तो भैया हाई स्कोरिंग मैच ही रहा है। सौ प्लस रन बनते हुए हमें दिखे, एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर एक सौ सत्ताईस रन लास्ट पाँच मैचेस में जो यहाँ पर हुए हैं। और यहाँ पर रिकॉर्ड ऑफ चेजिंग, एक बार जो चेस करते हुए टीम जीती है, चार बार यहाँ पर हारी है। प्रॉबल playing 11 की अगर आप बात करोगे चेंजेस आपको दिखाई दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पर यहाँ पर हम stats की बात कर लेते हैं। एच ताहिर इकतीस मैचेस में 660 रन और एक विकेट। यहाँ पर अगर आप बात करो तो भैया ये एक आधा ओवर करवा सकता है। फिर उसके बाद बसील हमीद हमारे पास है, चार मैचेस में thirty seven run, T twenty I के stats हैं। फिर उसके बाद आई शाह के मुझे stats नहीं मिले। ये प्लेयर मतलब है एक प्लेयर जिसने बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस करी है, आई शाह नाम का, पर यार वो ये प्लेयर है या ये वो प्लेयर है कुछ मुझे समझ नहीं आया, तो इसलिए मैं stats नहीं लेकर आया हूँ। मोहम्मद कलीम हमारे पास है, नौ मैचेस में ninety seven run, T twenty में इसने मैचेस ये सारे के सारे रन करे हैं। उसके बाद वसीम मोहम्मद 53 मैचेस में अगर आप देखो भैया बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, 2000 प्लस रन और यहाँ पर विकेट्स देखो 22 चटकाई हैं इसने। अली शान आपके लिए बहुत एक ठीक ठाक प्लेयर रहेगा, आप इस प्लेयर को ट्राई कर सकते हो। फिर उसके बाद आसिफ खान हमारे लिए इक्कीस मैचेस में 194 रन प्लस 17 विकेट्स। उसके बाद अगर आप बात करो संचित शर्मा आपको प्योर बॉलर 15 विकेट्स इसने चटकाई हैं। उसके बाद हमारे पास ऋषभ मुखर्जी हैं, 19 मैचेस में 216 रन प्लस 35 विकेट्स, इसने भी बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस करी है। जास ज्ञानानी ने अगर मैं बात करूं आठ मैचेस में 157 रन और विकेट्स इसने चटकाई हैं 12। अब यहाँ पर सिराज पिया की बात करें, तीन मैचेस ये टी ट्वेंटी के stats हैं इनके, वैसे इसने मतलब 2020 के stats हैं, मेन चीज़ ये बताना चाह रहा था मैं, 2020 के stats हैं, 2019 में भी खेला, 2018 में भी खेला, 2015 से खेल रहा है ये प्लेयर, बहुत एक्सपीरियंस प्लेयर है अपनी टीम के लिए। बॉलिंग आपको करवा के देगा, बैटिंग इतनी नहीं करके देगा, पर बॉलिंग बहुत बढ़िया करेगा। यहाँ पर अगर आप देखो 11 ओवर करवाए हैं इसने टी ट्वेंटी में, तीन विकेट इसने चटकाई है। इकोनॉमी हाई ही रहेगी क्योंकि हाई स्कोरिंग मैच है, हाई स्कोरिंग ग्राउंड है, तो उस हिसाब से अगर आप देखो तो आपको सारे के सारे प्लेयर्स की इकोनॉमी हाई ही दिखेगी। एस बुख्तार इलेवन की अगर हम बात करें, ये जो सीपी रिजवान है ये मैं आपको बता दूं ये इंटरनेशनल प्लेयर है, बहुत बढ़िया प्लेयर है अपनी टीम के लिए। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर अगर नीचे आ जाओ आप stats पे सीधा सीधा, फयाज अहमद सत्ताईस मैचेस में करीब करीब 300 रनों विकेट चटकाई हैं, 43 बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर। सीपी रिजवान पाँच मैचेस में 80 रन टी ट्वेंटी I में। उमर अली की अगर मैं बात करूँ, तीन मैचेस में 28 रन एक विकेट के साथ और टी ट्वेंटी I matches भी इसने खेले हैं। यहाँ पर इंटरनेशनल प्लेयर्स क्यों नहीं चले, अगर पहले मैच की हम बात करें तो इसलिए नहीं चले क्योंकि स्टिफनेस पक्का होगी भैया, हर एक प्लेयर के अंदर होती है स्टिफनेस अगर आप इतने दिनों के बाद मैचेस खेल रहे हो। पर अबू धाबी में मैचेस इतने बंद नहीं हुए थे। रिसेंट में भी जून जुलाई जुलाई में इनकी जो है लीग एक ख़त्म हुई है, पता नहीं कोई बीएस लीग करके है इनकी एक लीग, वहाँ पर प्लेयर्स खेले थे कुछ, तो उनको तो स्टिफनेस नहीं होगी, पर इंटरनेशनल प्लेयर नहीं खेले हैं अभी रिसेंट में मैचेस, तो उनको स्टिफनेस ज़्यादा होगी। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो उमर अली तीन मैचेस में 28 रन और एक विकेट टी ट्वेंटी I में। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूँ ए टंडन अट्ठारह मैचेस में करीब करीब साढ़े पाँच सौ रन, अंडर नाइनटीन के सारे के सारे इसके रिकॉर्ड हैं। फिर उसके बाद के शाह चार मैचेस में 116 रन। फिर उसके बाद आर मनी हमारे पास हैं 38 मैचेस में 1500 रन और 56 इसने विकेट चटकाई हैं। एच रहमान तीन मैचेस में 36, तीन मैचेस में सॉरी छः विकेट। और उसके बाद अगर आप बात करो मोहम्मद फारूक आठ मैचेस में रन जो करें 111 करें, विकेट करी आठ इसने। गोपाल कुमार अगर आप बात करो, गोपाल कृष्णन थर्टी एट मैचेस में 153 रन प्लस यहाँ पर विकेट्स आपको चटका के देगा। मेन कोर्स आपके लिए बॉलर ही रहेगा। उसके बाद हजरत बिलाल बारह मैचेस में 87 रन प्लस विकेट्स इसने चटकाई हैं पाँच। और यहाँ पर अगर आप देखो ऐसे ग्राउंड्स आपको हर जगह मिलेंगे। यहाँ पर पाँच छः ग्राउंड है, एक शारजा में है, एक दुबई में है, एक अबू धाबी में है। ये मुझे मुझे पर्सनली पता है, हाँ यहाँ पर हैं क्योंकि आ, मतलब पता है, बस पर्सनली पता है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये सारे के सारे प्लेयर्स रहने वाले हैं। अभी हम stats पूरे के पूरे डिस्कस कर चुके हैं, अभी जो हम यहाँ पर team की बात डिस्कस कर लेते हैं। तो team की बात डिस्कस करने से पहले जिन भाई ने अभी तक Telegram Channel ज्वाइन नहीं करा वो Telegram Channel ज्वाइन कर लो, क्योंकि फाइनल अपडेट आपको वहीं पर मिलने वाली है, आपको ये चीज़ तो पता ही होगी। प्लस साथ में अभी तक अगर आपने वीडियो लाइक नहीं करी है, क्योंकि भैया सुबह से इतने मैच कवर कर चुका हूँ ना मैं, सारे के सारे लगभग मैच हमने कवर करे हैं, कोई भी एक मैच नहीं छोड़ा है मैंने, सिर्फ और सिर्फ एक जापान लीग को छोड़ के। शायद मैं सुबह जापान लीग भी ट्राई करूँगा, अगर एक आधा मैच मैं उसका भी कवर कर पाऊँ, आपको फुल stats अगर मैं दे पाऊँ तो उस team के भी दूंगा, पर हो सकता है शायद ना दे पाऊँ, क्योंकि यार उसके बाद भी आपके पास एक ई सी एस टैलन आ गई है अब दोबारा से। ये आखिरी है ई सी एस की, इसके बाद आपको ई सी एस नहीं दिखाई देगी। मतलब ये दो दिन और झेल लो ई सी एस को, अगर आप झेल ही रहे हो इसको तो, क्योंकि मतलब वही है जो अभी जो न्यूज़ आई थी कि भैया एक team ग्लैडिएटर की team करप्शन में है, तो उस हिसाब से वैसे मेरा भी उस दिन मन नहीं था वीडियो बनाने का जिस दिन भैया मैंने बहुत ज़बरदस्ती सिर्फ और सिर्फ दो मैचेस कवर करे थे उस वहाँ के, तो वो वही था कि भैया ग्लैडिएटर team मतलब ऐसा कुछ चल रहा है अगर क्रिकेट में तो बहुत बेकार चीज़ है वो। एज अ क्रिकेटिंग फ़ैन मैं आपको बोल रहा हूँ, ऐसा बढ़िया नहीं लगता। मतलब अब यहाँ पर अगर हम team की बात करें तो एफ अहमद यहाँ पर आपके लिए एक ऑप्शन रहेगा और एन सिबू, एन सिबू इतना बढ़िया ऑप्शन नहीं है। एफ अहमद और एच ताहिर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। एच ताहिर ही ज़्यादातर प्लेयर्स लेकर आएंगे। उसके बाद बी हामिद अगर मैं बात करूँ, ये आपके लिए इंटरनेशनल प्लेयर है। एक चीज़ मैं आपको पहले ये बता दूँ, बी हामिद आपको बहुत बढ़िया करता हुआ दिख सकता है। सी रिजवान आपके लिए, बी हामिद अगर आप चाहो तो स्मॉल लीग में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद अगर आप नीचे देखोगे आई शाह हमारे पास है, फिर उसके बाद एम कलीम, फिर उसके बाद हमारे पास अगर आप बात करते हैं ए टंडन के आपको मैं stats बता चुका हूँ। जे शिमाजू अगर आप ट्राई करना चाहो तो एक ऑप्शन आपके पास ये भी है, आप ये भी ट्राई कर सकते हो, पर ग्रैंड लीग में ट्राई करना, स्मॉल लीग में बिल्कुल भूल के मत ले जाना इस प्लेयर को। फिर उसके बाद डब्ल्यू मोहम्मद और उसके बाद ए खान हमारे पास है और आर मणि हमारे पास है। ये तीनों प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट और एक ए खान ये वाला इंपॉर्टेंट हमारे लिए है। ये चार प्लेयर इंपॉर्टेंट है, ये चारों के चारों बहुत बढ़िया करने वाले हैं। ए खान के stats भी मैं आपको बता चुका हूँ। नीचे अगर आप देखो तो एच रहमान ग्रैंड। तो यहाँ पर अगर हम टीम की बात करें तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ एच ताहिर आपके पास एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन, आयशा, एम कलीम, फिर उसके बाद सी रिजवान एज अ वाइस कप्तान, ए टंडन हमारे पास हैं, डब्ल्यू महमूद हैं, फिर उसके बाद ए शान शराफू हैं, फिर उसके बाद आर मणि हमारे पास हैं, आर मुखर्जी, एस शर्मा और जी गोपाल कृष्ण। फाइनल अपडेट आपको Telegram पर मिल जाएगा। ये जो हमारे लिए टीम है ये स्मॉल लीग की टीम है। यहाँ पर मैं आपको बता दूँ थोड़ी सी रिस्की बनाई है, पर यहाँ पर स्मॉल ग्रैंड लीग में भी आप इस टीम को ट्राई कर सकते हो। स्मॉल ग्रैंड लीग में आपको बहुत बढ़िया परफॉर्म करके दे सकती है ये टीम। यहाँ पर अगर आप चाहो तो भैया कप्तान वाइस कप्तान और भी कोई ट्राई कर सकते हो, क्योंकि आपके पास अब सारे के सारे stats हैं। ए खान एज अ कप्तान यहाँ पर हमारे लिए, B Mahmood as a vice कप्तान। ये आपको ज़्यादातर लग रही होगी कि ये ये होनी चाहिए स्मॉल लीग की टीम, पर यहाँ पर अगर आप देखो कॉम्बिनेशन थोड़ा सा अटपटा सा बनाया मैंने। यहाँ पर ऑलराउंडर लिए मैंने एक ही टीम के और यहाँ पर बॉलर लिए मैंने एक ही टीम के, तो उस हिसाब से जो है ये टीम हमारे लिए रहेगी grand league favourable. H Tahir, I Shah, M Kaleem, C Rizwan, W Mohammad, A Shan, G Gopal Krishna, H Bilal और उसके बाद एस रमेश। ये पूरी की पूरी टीम बहुत बढ़िया हमें परफॉर्म करती हुई दिखेगी ग्रैंड लीग में। ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं फाइनल अपडेट आपको Telegram पर मिलेगा। Telegram पर जुड़ने का तरीका नीचे आप डिस्क्रिप्शन में जाओ, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे रखा है, वहीं से आप जुड़ सकते हो। तो यहाँ पर इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर।